आज यहां से एक नई सीरीज की शुरुआत हो रही है हम क्या करने वाले हैं कि अलग-अलग फील्ड में अलग-अलग लोगों ने जो भी कुछ एक्स्ट्राइडनरी अचीव किया है उनकी कुछ कोटेशन्स है उन कोटेशन्स की थुरू हम उनकी थौट प्रोसेस को समझने की कोशिश करेंगे कि वो किस तरीके से सोचते थे ऐसा क्या था उनकी सोच में जिसकी वज़े से वो कुछ एक्स्ट्राइडनरी अचीव कर पाए तो आज शुरुवात होने वाली Albert Einstein से लेकिन अगर आप लोग जो मुझे अभी वीडियो में देख रहे हैं आप चाहते हैं कि कोई पर्टिकुलर परसन है जिनकी कोटेशन्स की हम डेट में जाएं और उनकी थौट प्रोसेस को समझने की कोशिश करें तो आप मीचे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं और मेरे आने वाले सेशन्स में मैं एक एक करके उनको कवर करता चला जाओंगा तो जो पहली कोटेशन है Albert Einstein की वो है अगर कोई और उस फिश को जज करे तो तो कोई प्रॉबलम नहीं है तो इसका मंदब वो बेवकूफ है यानि कि अगर दुनिया आपको जज करे तो कोई प्रॉबलम नहीं है इसका मंदब दुनिया बेवकूफ है बट अगर वो मचली खुद अपने आपको जज करने लग जाए इस बेस पे कि देखो मैं पेड़ पर नहीं चड़ सकती तो मैं बेवकूफ हूँ तो वो बेवकूफ है हर एक की कोई नो कोई अबिलिटी होती है जैसे सचिन तेंदूलकर है उनकी अपनी एक अबिलिटी है अबिलिटी है अगर अबिलिटी है अगर अबिलिटी है अगर अबिलिटी को बैट दे दिया जाए तो वो कैसे लगेंगे लोग हसेंगे या अकाउंट्स में डाल दिया जाता तो क्या होता जब बरतस्ति उनको चार्टेट अकाउंटेट बना दिया जाता तो क्या होता क्या वो कभी भी ऐसा कुछ अचीव कर पाते हैं जो उन्होंने अचीव किया No doubt he was a genius बट वो genius क्यों थे क्योंकि उन्होंने वो ही किया जो उनकी natural inclination थी जैसे कि एक मचली है अगर उसको बोला जाए कि पानी में तैरो तो वो पानी में बहुत तरीके से तैर सकती है एसा कुछ कर सकती है कि जो देखने वाले है they will be mesmerized वो कहेंगे कि यार यह कैसे हो सकता है जिसको पानी के अंदर तैरना नहीं आता है और वो उसको देखेगा मचली को तो वो क्या करेगा यह मचली जीनियस है तो इस तरह से पहले हमको समझना पड़ेगा कि हमारा personality type क्या है और जब हम अच्छे तरीके से समझ जाएंगे और फिर act करेंगे then sky is the limit फिर सब के अंदर एक जीनियस है फिर सब जीनियस है next quote is education is not the learning of facts but the training of the mind to think क्यों कहा जा रहा है देखो क्या कमाल की बात इन्होंने कही है बल्कि जिस वक्त इन्होंने कही थी उस वक्त computers इतने ज्यादा develop नहीं हुए थे internet इतनों ज्यादा penetrate नहीं हुआ था फिर भी वो देख पा रहे थे कि future में क्या होने वाला है उसके base पर यह statement उन्होंने दी है क्यों education में learning of facts important नहीं है क्योंकि आज की रेट में अगर बात करी जाए तो जो facts है या जो knowledge है वो तो एक click of button पे available है मतलब अगर education का मतलब यही है कि school जाओ college जाओ और जो books में लिखा है उसको रट लो और अपने यहां पर feed कर लो तो इसकी जरुवत क्या है वो तो already mobile में है जो books में लिखा है अगर उसको अपने रट भी लिया और यहां पर feed भी कर लिया तो अगर उसको रिट्रीव करना है तो कैसे करोगे अपने आप से question पूछना पड़ेगा तबी तो वो याद आएगा याद आएगा और आप बोल दोगे बट यही काम अब अगर question पूछ करके ही answer आना और जितनी memory इसके अंदर feeded है जितनी knowledge इत mobile के अंदर feeded है जितनी knowledge Google में feeded है क्या उतनी knowledge हम अपनी brain में feed कर सकते हैं तो हमारी brain अगर हम education को सिर्फ इतना ही समझते हैं कि education का मतलब कि facts को यहाँ पर feed कर दिया जाए तो हमारी brain इससे बहुत पीछे ही रहेगी चाहे हम जितना मर्जी डेवलप कर ले हैं तो वह education किसी काम की नहीं है तो what is real education यह समझना बहुत जरूरी है क्योंकि अगर हम इसको नहीं समझते हैं तो हम ऐसे लोग अपने education system से निकालेंगे जिनके अंदर feed it तो बहुत कुछ होगा बर उनको यहीं नहीं पता होगा कि सोचते कैसे हैं य जरूरी है जरूरी है क्योंकि life में जो भी problems है जैसी भी problems है उसको solution कैसे निकलता है सोच करके निकलता है memory से नहीं निकलता है Google से नहीं निकलता है facts से नहीं निकलता है knowledge से नहीं निकलता है उस knowledge को use कैसे करना है उससे निकलता है अगर memory से या books से solution निकलता तब तो कोई problem नहीं थी किसी को पैसा कमाना है इतनी सारी books है पढ़ लो निकल गया solution उस से नहीं निकलता है information से solution नहीं निकलता है उस information को use किस तरीके से करना है उससे solution निकलता है जिस सवाल का जवाब Google नहीं दे सकता है उस सवाल का जवाब अगर आप दे सको सोच करके उस problem का भी solution निकाल सको जो Google नहीं निकाल सकता है तो कहेंगे कि आप intelligent हो ये intelligence डेवलप करने का काम होना चाहिए education system का this is real education next quote is the true sign of intelligence is not knowledge but imagination knowledge के base पे जो past में हो चुका है उसको हम repeat तो कर सकते है लेकिन कुछ भी नया create नहीं कर सकते है जब तक कि imagination नहीं हो यानि पहले हम कुछ imagine करे फिर knowledge को use करे तो ठीक है बट अगर सिर्फ knowledge के base पर हम सोचे कि कुछ भी नया discover हो सकता है impossible knowledge के base पर हम गोल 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 एक pattern में घूम सकते हैं तो इस bulb को बनाने की knowledge है हमारे पास में तो उस knowledge से क्या हो सकता है और bulbs बन सकते हैं एक factory बन सकती है उस factory में और bulbs को produce किया जा सकता है और एक ऐसा भी time था जब कोई bulb नहीं था there was no bulb तो bulb कहां से आया क्या knowledge से आया जो भी humanity की knowledge थी हजारों साल की क्या वहां से आया वो बल्ब बल्ब कहां से आया imagination से आया किसी ना किसी ने सोचा यानि वो बल्ब कहीं नहीं था किसी book में नहीं था इस दुनिया में नहीं था कहीं नहीं था किसी के mind में था उसने सोचा कि अच्छा ऐसा भी कुछ हो सकता है और उसके उपर काम करना शुरू कर दिया तो क्या हुआ? वो imagination reality बन गई in fact अगर हम अपने आसपास में देखे इस दुनिया में कुछ भी एक सुई से ले करके एरोपलेन तक सब कुछ आज reality है आज वो knowledge के framework में है आज हमारे पास में knowledge है सुई कैसे बनाना है एरोपलेन कैसे बनाना है वी हाब knowledge of producing it वी हाब knowledge of running it वी हाब knowledge of creating it बट एक टाइम पर वो सब क्या था वो imagination था सब imagination था जब imagination reality में convert हो जाती है तो वो knowledge हो जाती है फिर उसको repeat किया जा सकता है तो that is convenient बट वहाँ पर कुछ भी नया discover नहीं हो सकता है कुछ भी नया discover करना है तो you need imagination जैसे एक तरफ से wheel discover हो गया एक तरफ से luggage discover हो गया अब यहाँ पर imagination की जरुवत है क्या luggage उठाने में दिक्कत आ रही है wheel है wheel लेकिन बड़ा है तो अगर इस wheel को छोटा कर दिया जाए और इस luggage के नीचे फिट कर दिया जाए तो क्या होगा यह imagination है इस इस दिफरेंस बट्वीन imagination and reality यानि कि अगर इसको हम अपनी life से relate करे तो जो भी हमारी जो current situation है या जो भी कुछ आज तक हमारे साथ में हुआ है वो सब क्या है knowledge है facts है हो सकता है वो facts यह जो हमारी reality है वो यह कह रही है कि हम life में कुछ करी नहीं सकते बट imagination यहाँ पर क्या कर सकती है imagination यहाँ पर अगर हमारे अंदर है तो हम imagine कर सकते है कि future में इस reality को बदला जा सकता है हम अपने ले एक नया future imagine कर सकते है based upon the resources that we have based upon the knowledge that we have उस knowledge को, उस information को, उन resources को use करके हम अपनी imagination को सच कर सकते है तो इसलिए कहा जा रहा है कि imagination is real intelligence वो कि knowledge को तो एक robot भी repeat कर सकता है तो robot को हम artificial intelligence तो कह सकते है real intelligence नहीं कह सकते है यानि कि कोई product है वो बनाना है तो वो तो machines भी create कर सकती है और करती ही है एक robot भी बना सकता है लेकिन कुछ ऐसा है जो robot नहीं कर सकता जो हम ही कर सकते है that is real intelligence, that is human intelligence तो ये कुछ quotations थी Albert Einstein की जिसको आज हमने deeply समयने की कोशिश करी है अगर इसके अलावा आप चाहते हैं कि कोई और person भी है जिन्होंने कुछ extraordinary achieve किया है किसी भी field में और उनकी भी quotations की हम depth में जाएं तो आप नीचे comment section में बता सकते हैं तो मेरे आने वाले sessions में मैं एक एक करके उनको cover करता चला जाबता wish you all the very best thank you so much